दिव्यांग होने के बावजूद नहीं टूटी हिम्मत, निकल पड़ा मंजिल के तलाश में। इस हिम्मत वाले के लिए एक लाइक तो जरूर करें। हमारा देश और समाज भले ही आज प्रगति की नई राहों पर चल रहा है, पर कहीं न कहीं लोगों की सोच आज भी पुरानी और दकियानुसी है। जब बात दिव्यांग लोगों की होती है तो आज भी उन्हें समाज में कमजोर समझा जाता है और उन्हें एक अलग नजरिए से देखा जाता है। किसी दिव्यांग व्यक्ति के बारे में लोगों की यही राय होती है कि ये दिव्यांग होने की वजह से अपने जीवन में कुछ नहीं कर सकता और सारी उम्र दूसरों पर निर्भर रहकर उसे जीना पड़ेगा, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। दिव्यांग व्यक्ति भी अपनी मेहनत से हमारे देश में कामयाबी का वो ओहदा हासिल कर रहे हैं जो साधारण व्यक्ति को भी नहीं मिल पाता है। आज हम यू पी के रहने वाले ऐसे ही एक व्यक्ति के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्होंने दिव्यांग होने की वजह से लोगों के बहुत ताने सहे, फिर दिव्यांगता को ही अपना जुनून बनाया और सबके लिए मिसाल कायम की। आप देख सकते हैं इस वीडियो में कि दिव्यांग होने के बावजूद इस इंसान ने घर पर रोटियां तोड़ना सही नहीं समझा, बल्कि दुनिया का सामना करके अपनी मंजिल को अपने कदमों में झुकाने का फैसला किया और इसी जज्बे के साथ निकल पड़ा घर से। जहां कुछ लोग छोटी मोटी चीजों का बहाना करके काम से बचना चाहते हैं, वही ये इंसान जो कि दिव्यांग होने के बावजूद फिर भी इसके इरादे बुलंद हैं और इसने अपने हौसले से मुंह बंद किया फिजूल बोलने वालों का और जोर का तमाचा मारा है वैसे लोगों के मुंह पर जो हट्टे कट्टे होने के बावजूद काम से बचना चाहते हैं। इस व्यक्ति ने बताया कि उनकी इन शारीरिक दिव्यांगताओं की वजह से उन्हें जीवन में बहुत से परेशानियां आईं। कई लोग तो उनके विकलांग होने के कारण उन्हें ताने मारा करते थे। आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए।